तो दोस्तों नमस्कार, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं over Protocol के बारे में। अगर आपने over Protocol में रजिस्ट्रेशन किया है, माइनिंग करते हैं, तो आपके लिए गुड न्यूज़ है, क्योंकि दोस्तों over Protocol का माइनेट बहुत ही जल्द लाइव होने वाला है, यानी सभी को प्रॉफिट मिलने वाला है जिसने भी over Protocol की माइनिंग की है। उससे पहले दोस्तों आपको kyc करना होगा। kyc का जो समय है सिर्फ जो है मान लीजिए इकतीस मई तक है, इसके बाद में आपको समय नहीं मिलने वाला है। उससे पहले आपको kyc कंप्लीट कर लेना है। kyc करने के लिए दोस्तों यहाँ पर don't miss the airdrop का एक ऑप्शन शो करता है। जैसे ही आप इस माइनिंग पेज को ओपन करते हैं, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक कर देते हो, पेज इस तरीके से ओपन हो जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले सिलेक्ट ए नेशनलिटी दिया गया है। यहाँ पर आप देख लीजिएगा, अगर आपकी कंट्री का नाम जो है यहाँ पर नहीं शो कर रहा दोस्तों, तो यहाँ एक एरो का निशान दिखता है, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे हमने इंडिया सेलेक्ट कर लिया, लेकिन आप लोगों को फिर से हम दिखा दे रहे हैं दोस्तों। यहाँ पर इस तरीके से आपको कंट्री शो करेंगी, इसी में से आपको अपनी कंट्री को ढूंढ लेना है दोस्तों, ठीक है ना। जो भी आपकी कंट्री है इसी में से सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पर देख लीजिएगा, जैसे हमको यहाँ पर इंडिया फिर से दिख रहा है, तो इस पर इंडिया पर फिर से हम क्लिक कर देंगे एक बार आप लोगों को दिखाने के लिए। उसके बाद में कंफर्म पर क्लिक कर देंगे। ध्यान दीजिएगा, जो कंट्री एक बार आप सिलेक्ट कर देंगे, कंफर्म कर देंगे, वो चेंज नहीं होगा, ठीक है ना। यहाँ पर सिर्फ जो है इकतीस मई तक देख लीजिएगा समय दिया गया आपको kyc करने का, ठीक है। इतना करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको देख लीजिएगा लिंक ए फ्लिपस्टर अकाउंट, ठीक है ना। आपको यहाँ ओपन फ्लिपस्टर पर क्लिक करना होगा, तभी आपकी kyc संभव है दोस्तों। पहले इसको लिंक करना है। लिंक करने के लिए यहाँ पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे हम यहाँ पर क्लिक कर देंगे, डायरेक्ट जो है सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर लेकर आ रहे होंगे। डायरेक्ट ये प्ले स्टोर पर लेकर आया और यहाँ पर जो है फ्लिपस्टर का जो है ऐप डाउनलोड हो गया है, इंस्टॉल हो रहा है। इंस्टॉल हो जाए तो दोस्तों ओपन करके दिखा दे रहे हैं। यहाँ पर देख लीजिए कि दोस्तों ये ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है। जिस तरीके से अभी आपका आया था तो उसने जो है ओकेएक्स के माध्यम से kyc करवाया था, उसी तरीके over Protocol जो है फ्लिपस्टर से जो है अपनी kyc करवा रहा है। तो सबसे पहले आपको फ्लिपस्टर में जो है kyc करनी होगी, उसके बाद ही आपकी kyc कंप्लीट होगी। डाउनलोड हो गया दोस्तों, हमें यहाँ पर ओपन पर क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है। जैसे ओपन पर क्लिक करेंगे दोस्तों ये ओपन होने लगा है। तो ओपन होने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से ये दिखता है। तो आपको यहाँ एसीट पर क्लिक कर देना है। यहाँ देख लीजिएगा अर्न का ऑप्शन है, कोने में यहाँ पर एसीट का ऑप्शन है, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करते हो दोस्तों यहाँ पर ईमेल मांगता है, यहाँ पर पासवर्ड, लेकिन आप अभी रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं इसलिए इस पर आपको क्लिक नहीं करना है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है कंटिन्यू विथ गूगल पर क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू विथ गूगल पर क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में जितनी भी ईमेल होगी दोस्तों वो सारी ईमेल जो है ओपन हो जाएंगी। आप उस ईमेल आईडी को चुनिएगा दोस्तों जिस ईमेल आईडी से आप रजिस्ट्रेशन over Protocol में किए हैं, ठीक है ना। जितने भी हमारे फ़ोन में ईमेल है सारी ईमेल यहाँ पर शो कर रही हैं। इसी तरीके जैसे आप कंटिन्यू विथ गूगल पर क्लिक करोगे आपके फ़ोन में जितनी ईमेल होंगी आपके सामने शो करेंगे। किसी एक ईमेल को आप सिलेक्ट कर लीजिएगा और ज़्यादातर ठीक होगा दोस्तों जिस ईमेल से आपने over Protocol का रजिस्ट्रेशन किया है उसी ईमेल को अगर आप सिलेक्ट करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो चलिए दोस्तों हम एक ईमेल को अपने सिलेक्ट कर लेते हैं, आप लोग भी सिलेक्ट कर लीजिए।
दोस्तों जैसे ही आप ईमेल का सिलेक्शन करते हैं, कोई एक ईमेल सेट करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर जो है इंटर कोड मांगता है, ठीक है ना। तो कोड आप डाल सकते हो दोस्तों, वैसे ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हो तो हम आपको टेलीग्राम पर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप डाल सकते हो दोस्तों। नहीं भी डालना चाहते हो दोस्तों तो यहाँ पर जो है आप एग्री पर क्लिक कर दीजिएगा, उसके बाद में कन्फर्म पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आप कन्फर्म पर क्लिक करते हैं दोस्तों, देख लीजिएगा प्रोसेस होना स्टार्ट हो गया है। अब आपको थोड़ा सा वेट करना है, कैप्चा वगैरह यहाँ पर फिलअप करना होगा। कुछ इस तरीके से कैप्चा है यहाँ पर दोस्तों है, इसको खींच करके यहाँ मिलाना है, ठीक है ना। इसी तरीके से आएगा, ऐसे करना है दोस्तों, देख लीजिएगा ये जो है ये देख लीजिए, ठीक है ना। कुछ इस तरीके से कैप्चा आपका फिलअप हो जाएगा। अब हमें वेरीफाई नाउ पर क्लिक करना होगा। जैसे वेरीफाई नाउ पर क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार से यहाँ पर पेज आ जाएगा दोस्तों, और यहाँ पर ईमेल हमारा वेरिफिकेशन हो गया है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर फर्स्ट लेवल पर ईमेल वेरिफिकेशन हो गया है। अब ये होगा कैसे, जैसे आप ईमेल एड्रेस अपने यहाँ डालेंगे दोस्तों, उसके बाद में ईमेल पर आपके एक जो है इस तरीके से ईमेल आईडी पर एक लिंक आता है और इसी लिंक पर आपको क्लिक करना है, गो टू ईमेल वेरिफिकेशन, इसी पर आपको क्लिक कर देना है दोस्तों। जैसे आप क्लिक कर दोगे आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा। वैसे हमने कर लिया, लोग इस तरीके से कर लीजिएगा, आपका भी ईमेल वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों फिर से आपको उसी पेज पर आ जाना है। यहाँ पर ईमेल वेरिफिकेशन हो गया है और अब आपको आइडेंटिटी वेरिफिकेशन करना है। इसके लिए दोस्तों यहाँ पर वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। जैसे आप वेरीफाई पर क्लिक कर देते हो दोस्तों, ये प्रोसेस होना स्टार्ट हो जाता है। अब आपको सिर्फ थोड़ा सा वेट करना है। आपके यहाँ जिस प्रकार से नेटवर्क होगा दोस्तों उस हिसाब से काम होगा। यहाँ पर दोस्तों यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका लिखा गया है, इसको आपको टच नहीं करना है, आपको अदर पर टच करना है। जैसे अदर पर टच करते हैं दोस्तों इस तरीके से आ जाएगा, आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करते हो दोस्तों कुछ इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर कह रहा है प्रोफाइल डिटेल्स, सेल्फी, आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स है, ठीक है ना। तो आपको कंटिन्यू पर फिर से क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हो इस तरीके से ऑप्शन आता है दोस्तों। यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम डालना है, यहाँ पर लास्ट नेम, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डालना है दोस्तों। यहाँ पर आपका एड्रेस रहेगा दोस्तों, यहाँ पर देख लीजिएगा बिल्डिंग नेम है। यहाँ पर दोस्तों सिटी है, यहाँ पर पिन कोड है और यहाँ पर हमने इंडिया सेलेक्ट कर लिया है। कभी-कभी आ भी जाता, नहीं आता दोस्तों, तो यहाँ पर से क्लिक करके आप अपने कंट्री का नाम चेंज कर सकते हो। यहाँ पर नेशनलिटी जो है आप इंडियन डाल दोगे यहाँ पर भी। उसके बाद में कंटिन्यू पर आप फिर से क्लिक कर दोगे। तो चलिए ये भी पेज हम कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद में जो आगे का प्रोसेस है उसको बताते हैं।
अपने आईडी के अनुसार जो है सारा ऑप्शन जो है क्लियर कर दिया है, जो भी रिक्वायर था दोस्तों। अब यहाँ पर सेल्फी का ऑप्शन आता है, ठीक है ना। तो आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है दोस्तों, उसके बाद में अपना फेस वेरिफिकेशन कर लेना है। चलिए मैं इसको भी कर ले रहा हूँ दोस्तों। दोस्तों जैसे ही आपका फेस वेरिफिकेशन क्लियर होगा तो इस तरीके से पेज खुद ब खुद आ जाएगा, इसमें कुछ करना नहीं है। आप पासपोर्ट से करना चाहते हो, डीएल से करना चाहते हो, आईडी कार्ड से करना चाहते हो, आप जिससे भी चाहते हो उससे आप अपना जो है वेरिफिकेशन कर सकते हो। तो हम आईडी कार्ड चुनेंगे, इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद में कुछ इस तरीके से ऑप्शन आएगा दोस्तों। यहाँ पर बताया गया किस तरीके से आप करते हैं। तो पास होगी जो है दोस्तों, इस तरीके से अगर आप फोटो खींचेंगे तो फेल होगी। तो हम टेक फोटो पर क्लिक कर देंगे। जैसे यहाँ पर क्लिक कर देंगे दोस्तों, कैमरा ओपन हो गया है। अब हम थोड़ा सा फोटो खींच लेंगे आईडी कार्ड का अपने।
फ्रंट साइड दोस्तों, उसके बाद में बैक साइड का ऑप्शन आ जाएगा। आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पर आइडेंटिटी वेरिफिकेशन को हमने सबमिट कर दिया है, सबमिट लिख करके आ रहा है। यहाँ पर बताया जा रहा है we will send you an email once it is complete. जैसे ये हमारा सेकेंड स्टेप का वेरिफिकेशन कंप्लीट होगा तो हमारे ईमेल पर दोस्तों एक मैसेज आएगा, वहाँ पर बताया जाएगा कि आपका जो KYC है वो कंप्लीट कर दी गई। उसके बाद में आपको थ्री लेवल फोर्थ लेवल करना होगा दोस्तों। तो अभी तक सिर्फ इतना ही ऑप्शन आएगा, जब तक दूसरा ऑप्शन हमारा क्लियर नहीं होगा तब तक हम तीसरा और चौथा ऑप्शन कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। मेन दोस्तों यही है दूसरा ऑप्शन, ठीक है ना। तो यहाँ तक अभी आप लोग कंप्लीट कर लीजिएगा। हो सकता है दोस्तों जैसे ये कंप्लीट हो खुद ब खुद ये दोनों हो जाए, चूंकि वही चीज़ है, ये एड्रेस मांग रहा तो एड्रेस आपके आईडी में होता ही है दोस्तों। तो उम्मीद है आप सभी लोग अपनी KYC कंप्लीट कर लेंगे। लेकिन अभी भी आपको अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो आप हमारे टेलीग्राम या व्हाट्सएप पर संपर्क कर सकते हैं। सो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।